देश जब जश्न बना रहा होता है हिंदुस्तान रोश्णी से नहा रहा होता है जब घर घर पटाके फूट रहे होते हैं ब्रधान मंत्री मूदी तब भी मिशन पर होते हैं इसे मिशन कहें या मूदी का स्टाइल जिसकी दिवाली सेलिबरेशन के लिए पूरा हिंदुस्तान है वो रोश्णी का फर्व सरहत पर मनाता है मेरा सभाग है मुझे बर्सों से दिवाली आपके बीच बॉर्डर पर आकर मनाने का आउसर मिल रहा है एक और देश की संप्रभू सीमा और दूसरी और उसके समर्पित सिपाई विजे दश्मी के बाद आने वाली दिवाली पुराई पर विजे का प्रतीक उत्सों है रामराज की वापसी का राम की आगमन का यानी सही मायनों में दिवाली का सार ही ये है कि आतंक का अंतों और उसका उत्सों मनाई जाए पराक्रम और सौरिय से सिंचित कारगिल की इस मिट्टी को नमन करने का भाव मुझे बार बार अपने वीर बेटे बेटियों के बीच खींच लाता है मेरे लिए तो वर्षों वर्ष से मेरा परिवार आप ही सब है मेरी दिपावली की मिठास आपके बीच बढ़ जाती है करगिल युद्ध के दवरान में सेना ने इसी तरह से आतंक के फन को पुचल दिया थी एक दिव जीत दिलाई थी शायद यही वज़े है कि पियम मोदी पिछले दस साल से बॉर्डर पर जवानों के साथ दिवाली मनाते आ रही है उनकी ये दिवाली भी बॉर्डर वाली है ऐसा लगता था चारों दिशाओं में विज़े का जैगोष है हर मन का आवान था मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित साल 2014 में जब से नरेंद्र मोदी ने पुर्धान मंत्री की कुर्सी सम्हाली है वो हमेशा ही जवानों संग दिवाली का परो मनाते आए इस बार 12 नुवंबर को दिवाली है इस बार भी बियम जवानों के साथ ही दिवाली मनाए दिवाली का अर्थ है आतं के अन्त के साथ उत्सव आतं के अन्त का उत्सव यही कारगिल ने भी किया था कारगिल में हमारी सेना ने आतं के फ़न को कुचला था और देश में जितकी ऐसी दिवाली मनी थी ऐसी दिवाली मनी थी कि लोग आज भी याद करते हैं दरसल जमानों के साथ दिवाली मनाने का उत्देश उनके मनुबल को बढ़ाना है और यह संदेश देना है कि जो देश की हिफाज़त के लिए सरहत पर खड़े हैं वो अकेले नहीं है पुरा देश उनके साथ नहीं है लोकल के लिए वोकल हो रहा है और लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए सपने देख करके समय लगा रहा है और इसलिए खड़ देश का मुखिया सरहत पर दिवाली सेलिबरेट करने जाता है पिएम मोदी पिछले नव सालों से देश के अलग-अलग इलाकों में पोस्टेट सैनिकों के साथ दिवाली सेलिबरेट करते आएं एक बार फिर देश दिवाली का जश्ट मना रहा है तो इसके पीछे हैं उन सोलजर्स की मुस्तैदी, खुर्बानी, गर्तब विनिष्ठा और देश के प्रती मर मिटने का होस्ता जिसके दम पर हिंदुस्तान का कोना-कोना रोशन हो रहा है और ये पिछले नौ सालों की तस्वीरे हैं जब से प्रधान मंतरी बने हैं कोई भी ऐसे दिवाली नहीं गई कभी सियाचीन, कभी जैसल मेर, कभी करगिल में जवानों के साथ दिपावली मनाते रहते हैं और यही वो तस्वीरे हैं, जो बताती हैं, जो साबित करती हैं कि कोई दूसरा नरेंद्र मोदी जैसा नहीं हो सकता जो देश का अभिमान है जो सरहदों के रखवाले हैं पीम मोदी हर बार उन सैनिकों के साथ दिवाली मनाते नजर आए हैं फिर चाहे इस बार माडा गाउं की दिवाली हो या 2014 में पीम मनने के बाद सियाचिन में पहली दिवाली 2014 की दिवाली सियाचिन वाली 23 अक्टूबर 2014 की वो तारीक नरेद्र मोधी को प्रधान मंत्री बने अभी सिर्फ छे महीने हुए थे प्रधान मंत्री के तौर पर ये उनकी पहली दिवाली थी दिवाली सेलिबरेशन के लिए उन्होंने सियाचीन जाने का फैसला किया तो हर कोई डंग रह गया क्योंकि इससे पहले की पुर्धानमंत्रियों ने टेवहार को कभी इस अंदाज में सेलिबरेट नहीं किया था माइनस चालीस डिग्री में जहां जवानों के पैर बर्फिस्तान में टठे रहते हैं उस सियाचिन में पुर्धानमंत्रि मुदी को दिवाली मनाते देख तब दुनिया डंग रह गए क्योंकि उनके सियाचिन में दिवाली मनाने का मक्सद सिर्फ इतना था कि सैनिकों की होसला अपजाई की जाज़ते प्राइमिर्स्टर बने तब से हर साल सर्दियों में दिवाली अपने जवानों के साथ बनाते हैं इससे बहुत जबरदस फादे हुए उनका उदेश और लक्षिर है कि जवानों का मराद और बोटिवेशन बढ़ाया जाए क्योंकि in the ultimate analysis का जाता है कि it is man behind the machine जो वस्तब में जीत और हार का फासला करता है कई मायने एक देश के रखवालों का होसला बढ़ाना तो दूसरा पाकिस्तान जैसे दुश्मन को संदेश देना 2015 में जब पंजाब में पियम मोदी सैनिकों के साथ दिवाली सेलिबरेट कर रहे थे तब वो 1965 युद्ध के वार मेमोरियल भी गए जो पाकिस्तान को एक साफ संदेश था 2016 में हिमाचल में दिवाली 2015 के बाद साल 2016 में पियम मोदी हिमाचल प्रदेश में सैनिकों के साथ दिवाली मनाते निज़राए इस बार दिवाली पर पियम के साथ थे आर्मी और डोग्रा स्काउट के जवान सामाने रुप से हर किसी कम मन करता है दिवाली अपनों के पिछ बनाना बेरा भी मन करता है दिवाली अपनों के पिछ बनाना और जो अपने हैं उनके भी जाया और इसलिए हसते खेलते हुए दिवाली मनाने आया हुआ 2016 की दिवाली में सबसे खास ये था कि इस बार जब पियम मोदी जवानों से मिले तो ऐसा लगी नहीं रहा था कि जवान प्रधानमंत्री से मिल रहे हुआ इस बार पियम मोदी जवानों से किसी दोस्त की तरह मिलते हुए नजर आये उनका हुस्ता बढ़ाया और सास में फोटो फिच्वाए 2017 में बियसेफ जवानों के साथ सेलिवरेशन प्रधानमंत्री मोदी 2017 की दिवाली मनाने के लिए जम्मू कश्मीर में थे बांदीपुरा में बियसेफ और सेना के जवानों के साथ पियम मोदी का दिवाली सेलिवरेशन इस बार खास था पियम ने जवानों से संबाद किया विठाई बाटी तो पाकिस्तान को सक्त संदेश में दिया मैं आपके बीच आया हूँ कोई कि आप मेरे परिवार के हैं आप ही मेरा परिवार है और इसलिए मेरे अपने परिवार के बीच जिपाल दुमनाना उनकी खुशियों में सरीख होना उनके सुख दुख को समझना तीजी गिजारते हैं वो कौन सी भावना है कौन सी प्रेणा है जो आपको यह ताकत देशी है 2017 के दिवाली पाकिस्तान के लिए एक धमाका था क्योंकि प्रधान मंत्री ने इस बार जम्मू में खड़े होकर आतंग के आकाओं को चिताया था तो अपने देश की मुखिया का यह अंदाज देख जवानों का जोश भी हाई था मुझे एक दम से उर्धा मिलती है आप सहाथ मलाता हूं एक नई चेतना आजाती नई ताकत आजाती है क्योंकि आपके साथ क्योंकि आप लोगों ने एक प्रकार से जिंदिगी को ऐसे जी आप होता है एक प्रकार से ये भी एक तपस्या है जानता हूं मैं मैंने कभी मुख्यमंतरी बना तब से अब तक कई वरसों तक मैं मुख्यमंतरी रहा अब प्रजानमस्दी बन गया मैंने एक भी दिवाली अपने हेड़क्वाटर पर नहीं मिलाई 2018 उत्तरकाशी में ITVP जवानों के साथ दिवाली पीम मोदी की बतोर प्रधानमंतरी ये पांचवी दिवाली थी हर बार की तरे इस बार भी उन्होंने दिवाली मनाने के लिए सरहत पर जाने का फैसला किया इस बार उत्तराखन की सरजमी थी जगे थी उत्तरकाशी का सीमान तिला का पीम मोदी इस बार ITVP जवानों के साथ दिवाली सेलिबरेट करने पहुँचे थी जैसे ही उनका हेलिकॉप्टर बेज कैम के आसमान पर उर्ता नज़र आया जवानों का जोश हाई हो गया भारत माता के जै के जैकारों से सीमा घूज जुचे अगले हिपल प्रधान मंत्री जवानों के साथ थी हर सिल में जवानों के साथ पीम मोदी ने सिर्फ दिवाली ही सेलिबरेट नहीं की बलकि उन्हें अपने हाथों से मिछाई खिलाई जवानों से हाथ मिलाया फिर सैकलों की संख्या में मौजूद जवानों के साथ गुरुप फोटों किसवाई जो बाकई ITBP के इन जवानों के लिए यादगार लमा था अरा देश का शीर्फ नेता है वो फोज के साथ इस तरह से घुला मिलावा है कि वो उनके सुख दुख में बराबर का हिस्सेदार है और वो जब सरद पर तैनाथ है जब दुनिया भर का प्रकाश और रोष्णिया उनके पास नहीं पौस्ती उस समय देश का परधान मंत्री उनके पास होता है 2019 राजवरी में सैनिको संग सेलिबरेशन हर बार की तरह ही 2019 में पियम मोदी दिवाली सेलिबरेट करने के लिए जवानों के साथ से 27 अक्टूबर 2019 को मोदी ने राजवरी में जवानों के साथ दिवाली मनाई तो जवानों के चहरे पर एक अलग तरह की खुशी नज़रा है हमार यहां परंपरा रही है कि दिवाली अपने परिवार जनों के बीच में मनानी चाहिए और इसलिए मैंने भी नियम बनाया है कि मैं भी दिवाली मेरे परिवार जनों के बीच में मनाऊ पीम मोदी रजवरी में जवानों के साथ उन्हीं की वर्दी में थी सबसे पहले उन्होंने शहीदों को नमन किया फिर जवानों को मिठाई खिला कर दिवाली सेलिबरेट किया इसलिए आज दिवाली मनाने के लिए मेरे परिवार जनों के बीच आया हूँ आप ही मेरा परिवार है अपने परिवार से दूर रह करके आप लोग सिवाए भारत माता 2020 की दिवाली टैंक तोप वाली राजस्थान के रण में धूल उडाते टैंकों का दस्ता दिवाली सेलिबरेशन का हिस्सा है यही अंदाज है आर्मी वालों की दिवाली मनाने का इन टैंक में से एक पर खुद प्रधानमंत्री सवार नजर आये थे 2020 की दिवाली इतिहास में सबसे मुश्किल वक्त के बीच गुजरा प्रकाश उत्सो था देश कुरोना से जूज रहा था लोग घरों में कैथ थी हर रंग हर तेवहार सीका था लेकिन सैनिक तब भी स्तरहत पड़ डटे थी भला कुरोना से दर कर प्रधानमंत्री मुदी परंपरा कहा बदनने वाले थी उन्होंने कुरोना काल में भी सैनिकों के साथ दिवाली मनाने का फैसला किया मा भारती की सेवा और सुरक्षा के लिए 2400 घंटे डटे रहने वाले आप सभी वीरों को फिर एक बार मेरी तरफ से 130 करोर देश वाक्षियों की तरफ से दिपावली की बहुत बहुत बधाई जैसल मेर में सैनिकों के बीद प्रधानमंत्री के तौर पर मोधी अपनी छटवी दिवाली मनाते हुए नज़र आए सबसे पहले उन्होंने शहीद मेमोरियल पर श्वत्धानजली अपित शौरी को नमन किया फिर कोविट प्रोटोकॉल के साथ देश के रखवालों से रूबरू हुए और सैनिकों को अपने हाथों से दिवाली गिफ्ट दिया तो टैंक पर सवार हुकर राजस्थन के रण में रणबाकरों के बीच पढ़ानमंत्री धिवाली मनाते नज़र आए आप है तो देश हैं देश के लोगों की खुशियां है देश के ये त्योहार है मैं आज आपके बीच प्रतेग भारतवासी की शुब कामना ये लेकर आया देश के जवानों की प्रति प्रधानमंत्री का ये लगाव ही है कि चाहे कोई भी साल रहा हो चाहे कोई भी हालात वो दिवाली मनाने हर बार सैनिकों की बीच बहुचते रहे दोहजारी कीस को भी एक ऐसी खास तद्वीर देखने कुई जब पाकिस्तान बॉर्डर पर नौसेरा सेक्टर में सरहत के रखवालों की बीच प्रतानमंत्री मुदी दिवाली मनाने पहुचे सर्जिकल स्ट्राइक के बाद यहां आशांती भैलाने के अंगिनित कुछी प्रयाश हुए आज भी होते हैं लेकिन हर बार आतंगवाद को मुहतोड जवाब मिलता है असत्य और अन्याय के खिलाब इस दर्ति में एक स्वाभाविक प्रेरना जम्मु कश्वीर के नौशेरा सिक्टर में सैनिको के बीच जब पीयम मोधी पहुचे तो सबसे पहले वीर सपूतों को नमन किया फिर जवानों के रंग में रंग गए सैनिको का मूव इठा कराया तो देश के दुश्मनों के दाथ खटे करने वाला संदेश भी दिया भारत माता की जए भारत माता की नहीं जो दुखारका तो खासा निकरे रहा है यहां तो चलिए सब को बहुत शुकामना है भई या दोनवल की बात अगर दियो लीडर जो है भारा मिलिट्री लीडर नहीं है वर्दी में नहीं है लेकिन निमाग में है वो हमारे प्रधान मत्री है तो अगर जो प्रधान मत्री कहीं भी जाएं जहां मिलिटरी के हैं या बॉर्डर पे जाएं और कोई भी सेलिब्रेशन उनके साथ करें तो मनबल जरूर बढ़ेगा 2022 की दिवाली कारगिलवाली 24 अक्टूबर 2022 की सुबा यानि दिवाली का दिल जब सुबा सुबा प्रधान मंत्री नरेद्रमोदी कारगिल पहुँच गए जवानों के साथ दिवाली सेलिब्रेट करने के लिए जहां उन्होंने न सिर्फ दिवाली मनाई बल्कि बढ़ोसी दुश्मन को ललकारते हुए इ अंदुस्तान की ताकफ का एहसास करते हैं अपने वीर बेटे बेटियों के बीच खींच लाता है कि मेरे लिए तो कि वर्षों वर्ष से मेरा परिवार आप ही सब है मेरी दिपावली की मिठास आपके बीच बढ़ जाता है मेरी दिपावली का प्रकाश आपके बीच है और अगली दिवाली तक मेरा प्रसस्त करता है 2022 की दिवाली पर जब पीम जवानों के साथ थे तो रहों ने खुल कर अपने मन की बात किया तब ही प्रधान मंत्री ने बता दिया था कि उन्हें जवानों के साथ दिवाली मनाना अच्छा लगता है एक बार फिर देश दिवाली का जश्ट मना रहा है तो इसके पीछे है उन सोल्जर्स की मुस्तैदी, कुर्बानी, करतब निष्टा और देश की प्रती मर मिटने का होस्ता इसके दब पर हिंदुस्तान का कुना-कुना रोशन हो रहा है जगमगा रहा है इस बार फिर प्रधान मंत्री मुदी जवालों के साथ दिवाली सेलिबरेशन के दिवर ओड देश एटी